हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में jamia इस्लामिया के एडमिशन फॉर्म या एप्लीकेशन फॉर्म और एंट्रेंस एग्जाम्स को लेकर क्या अपडेट है, खासकर 23 में जो भी स्टूडेंट देने वाले हैं उसके बारे में। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपको jamia के बारे में कोई भी डिटेल चाहिए, आप किसी भी कोर्सेज़ को लेकर, जैसे अगर हम फॉर्म्स को लेकर ही बात करें तो ज़्यादातर आज के टाइम में जो क्वेरी है स्कूल के फॉर्म, जैसे pre nursery, first class, six, ninth, eleventh, इसके अलावा इलेवेंथ में भी साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स हो जाता है एंड डिप्लोमा हो गया, बाकी UG कोर्स, पीजी कोर्स के अंदर जितने भी है उन सभी के फॉर्म्स को लेकर क्वेरी बहुत ज़्यादा आ रहा है आज के टाइम, चाहे वो बीए पॉलिटिकल का हो, ज्योग्राफी, बीपीटी या बीटेक हो, या और भी जितने भी कोर्स हैं जिनका मैं नाम नहीं भी ले रहा हूँ, यूँ समझे कि वो सारे कोर्स हैं। तो सिंपली फॉर्म्स को लेकर और एंट्रेंस एग्ज़ाम को लेकर क्या अपडेट है और ऐसे सिचुएशन में भी क्या-क्या हो रहा है आजकल jamia में, वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। तो उसके लिए एक तो ये कि आप अगर jamia के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ज़रूरी है कि jamia का official website that is J M I dot A C dot in है, आप उसके वेबसाइट पे विजिट किया करें। मतलब बराबर आप गूगल पे जाकर सर्च कर लें और विजिट किया करें। क्यों? क्योंकि आपको जो भी चीज़ें पता चलेगा अल्टीमेटली यहीं, इसके अलावा और कहीं और नहीं पता चलेगा। दूसरा है कि अगर फॉर्म्स आए हुए रहेंगे तो आपको 23 ज़रूर लिखा हुआ रहेगा, अगर नहीं दिख रहा है इसका मतलब आपका फॉर्म नहीं आया है। तो अभी के हिसाब से मैं पहले ही रिमाइंड कर दूँ कि अभी jamia का फॉर्म नहीं आया है, पहली चीज़। दूसरा AMU का स्कूल का फॉर्म आया है जिसमें क्लास फर्स्ट, सिक्स और नाइन का अगर आप अप्लाई करना चाहते तो अप्लाई कर सकते हैं। अभी बाकी का भी जो यूनिवर्सिटी के हिसाब से मैं अपडेट देना चाह रहा हूँ। बाकी अगर हम बात करें SESSION 23 का अभी फॉर्म नहीं आया है पहला। दूसरा अब सवाल हो कि फॉर्म कब तक आ सकते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि फॉर्म चाहे वो बीपीटी हो, बीटेक हो, बीए पॉलिटिकल हो, सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी, बीएलएलबी, चाहे जिस किसी भी कोर्स को उठा लें, सभी का फॉर्म एक बार ही आता है। मतलब एक बार में ही सबके फॉर्म आ जाएंगे और एक ही लिंक के थ्रू फिल भी होता है। जैसे कि अगर आप इसके वेबसाइट पर थोड़ा बहुत भी अगर अपना दिमाग चलाएंगे यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि लिखा है to apply for UG, PG, BTech, BArch. तो अगर बाई the way आपके फॉर्म आते हैं तो आपको इस तरीके से दिख रहा होगा और इसी लिंक के थ्रू सारे बच्चे अप्लाई करेंगे। इस तरीके से जो स्कूल के लिए करना चाहते हैं वो इस स्कूल वाले इस लिंक से करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं फिर से कह दूं, अभी आपके फॉर्म 23 का नहीं आया है। हाँ आएगा, आपको इस चैनल पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। साथ ही आरसीए का भी बहुत ज़्यादा क्वेरी आ रहा है आज के टाइम में, RCA residential coaching academy जो कि jamia के द्वारा यूपीएससी के लिए चला जाता है, उनका भी form at the same time या उससे आगे आएगा। तो फॉर्म को लेकर आरसीए वाले स्टूडेंट्स का भी मैं रिमाइंड करना चाहूँगा। रहा सवाल फॉर्म को लेकर कब तक आ सकते हैं, तो अभी एक चीज़ थोड़ा सस्पेंसिव बन चुका है सीयूईटी को लेकर, जो कि jamia ने पहले ही कहा है कि हम एक कमेटी बनाए हैं और उसका रिपोर्ट अभी आना बाकी है। हालांकि टेंथ ऑफ जनवरी को कुछ होने वाला था बट अभी तक नहीं आया, लेकिन हो सकता है इस वीक में नहीं अगले वीक में आपके सीयूईटी को लेकर jamia का अपना स्टैंड आ जाएगा, जो भी होगा। लेकिन नॉर्मली अगर हम फॉर्म की बात करें तो जिस तरीके से आपने AMU को देखा कि काफ़ी जनवरी के फर्स्ट वीक में ही रिलीज़ कर दिया अपने स्कूल का, jamia का हालांकि स्कूल का फॉर्म वो उसमें कोई सीयूईटी का तो पार्ट तो है नहीं, तो jamia का नॉर्मली फॉर्म मिनिमम कुछ भी नहीं तो आप मार्च में लेकर चले, मार्च के मंथ में फॉर्म आएंगे, वन मंथ का टाइम मिलेगा आपको फिल करने का। और इसके जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होने वाले होंगे वो ठीक आपके मिड अप्रैल, क्योंकि नॉर्मली यही होता है, मिड अप्रैल या एंड अप्रैल से पूरा मई का मंथ होगा जो इसमें एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराने में जाएगा। ये दो चीज़ें हैं, मतलब फॉर्म को लेकर एक्सपेक्टेड टाइमिंग मैंने बता दिया और एंट्रेंस एग्जाम को लेकर एक्सपेक्टेड टाइमिंग बता दिया है। साथ ही जो स्टूडेंट्स ये उम्मीद कर रहे हैं कि पेपर जो है जून जुलाई में होगा, वो खुद को लाइक धोखा दे रहे मैं ही कह सकता हूँ, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता है। अगर ऐसा होगा तो और ऑलरेडी एकेडमिक लेट हो, लास्ट से अलग बात है लेट हो चुका है, लेकिन इस बार लेट नहीं होगा। आप अगर एन टी ए का भी देखें तो एन टी ए ने भी यही कहा है कि हम एंड अप्रैल या मई में आपका एग्ज़ाम चलेंगे। तो अगर मई मतलब अल्टीमेटली आप देखें मई एक ऐसा मंथ होगा जो एंट्रेंस एग्ज़ाम का मंथ होगा। उसके अलावा जून में रिजल्ट पब्लिश करने का टाइमिंग होगा और जुलाई से एडमिशन होंगे और फिर मिड जुलाई या अगस्त के फर्स्ट वीक से आपके यूनिवर्सिटी के क्लास स्टार्ट होंगे। नॉर्मली यही शेड्यूल चलता है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अपनी तैयारी जारी रखें। दूसरा ये कि आपको पता ही Students Info के बिहाफ में सुपर थर्टी बैच चलाया गया है, खासकर यूजी कोर्स के लिए, जिसमें है आपका बीए पॉलिटिकल हो गया, BBA, BCom, BLLB geography और बीटेक सॉरी बीएलएलबी हो गया। इसके अलावा आपका eleven science, arts and commerce and diploma के लिए तैयारी करना चाहते हैं, कोर्स डिटेल को लेकर मैंने वीडियो का डिस्क्रिप्शन बता दिया, आप ज्वाइन कर सकते हैं। सुपर थर्टी सुपर थर्टी बैच में ये कि आपको टेस्ट देना होगा, उसके बाद उसी के बेस पे आपको फ़ी में रिलैक्सेशन मिलेगा। बाकी एट द एंड में यही कहना चाहूँगा, अगर आपको किसी भी स्पेसिफिक टॉपिक पे वीडियो चाहिए कमेंट करिएगा। दूसरा, अगर क्वेश्चन पेपर चाहिए तो आप इंस्टा पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। एंड uh, कोई भी किसी भी स्पेसिफिक टॉपिक को लेकर आप कमेंट करिए, उससे रिलेटेड वीडियोस बन जाएंगे। और आने वाले जो भी अपडेट्स आता है उसको लेकर अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। Thank you.